लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकुन को प्रेस करें लेटेस्ट थाओन लेटेस्ट अल्टhouse करेंग करें लेटेस्ट करेंगन विलोगारीट इया में अल्ट सेयर बाहते हैं कि लेटेस्ट कांपेट्स अल्ट सेयर अल्ट सक्षि pole कर दो कर दो अब क्या बताएं कई साल गुजर गए राजा दिल्ली छोड़कर चला गया अजी वो क्या गया यहां की सारी रौनक चली गई अब तो सिर्फ यहां उसकी बाते होती हैं जनाब तुम में से किसीने राजा को देखा है राजा हा हाँ बैंक टखाती के बाद वो यहां दिखाई नहीं इदिए सब चोर बजार में अपको सहीं बता सकते हैं मैंने गई सेंट्रल जेल में देखाता है राजा कितना अच्छा होता अगर राजा को उमर कैद की सदा हुई होती कम से कम 14-15 साल साथ रहने को तो मिलता क्यों चाचा कैसा है तीन साल से देखता है इदर इस बिजली के खंबे माफिक खड़ा है मैं भी तुम्हें तीन साल से जेल में आते जाते देख रहा हूं तुम यह चोरी करना छोड क्यों नहीं देते छोड देगा तो खाएगा क्या यह साला सिस्टर भी गड़बड है चाचा यह दुनिया है ना एक टीवी है जिसका रिमोट कंट्रोल यह साला अमीर लोग के हात में है जो आप उनको नचाता रहता है उपर वाला तो सब को बराबर देता ना सूराज का रोशनी आसमान हावा सब बराबर है आप पाघ के तीन घराग हा घराग है अब आज का दिन भहत अच्छा आई ज़ाग हा घराग है चलो में अरे क्या है यार अरे दिखता निये क्या अरे माफ करना भाई कोई बात दिशेट चल बे ये पड़ेल पाकिल पे मालवा लेकी नहीं यार अरे बहुत है ये ले सुन काट तू ला बपा ये तू ले मेरा पर्स मेरा पर्स कहा लिया दो हजार रुपे थे अब नहीं है मेरी जेबी खाली है मेरी जेबी पर्स है पईसे नहीं है इसका मतलब वह साला चोर था हम चारों की जेबे काटकी चला गया आज मुझे भुलाकर इत्य दिन कैसे रह जाते हो जब तुम उससे दूर होते हो तो तुम्हारे इंसार में नजरे हमेशा दर्वाजे पे ठीकी रहती है सोशती रजाने तुम कब दस्तक दोगे आखे मलते मलते सुभह हो जाती है न तुम आते ना नीद नीद तो साला अपुन को भी नहीं आता था बस रात बिताने के लिए आखे बंद कर लेता था कभी मेरी याद आती थी आती थी पन सोचता एक दिल के अलावा अपुन ने तुझे दियाज क्या है यह देल तो बहुत नसीब वालों को मिलता है राजा मेरे जिन्देगी में रोशे सर्फ तुम से है चांद और सुरज से सर्फ अंधेरे दूर करते हैं उजी तुम मिल गए सब मिल गया निशा तुम्हारी तस्वीरे तो बहुत अच्छी है पर इन कपड़ों में तुम्हें रामलीला में काम मिल सकता है हमारी एड्स में नहीं अफिस बेशने के लिए आपको औरत के जिस्म की नुवाइश करनी पड़ती है थैंक यू निशा कहां जा रही हो इस तरह बस में सफर करोगी तो तुम्हारा ये खुबसूरत बदन छिल जाएगा आओ मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ मैं खुछ चली जाओंगी इस तरह गर्मी में बदन जलाने से तो अच्छा है कमी ने ने तो हर जगा बाजार होता है और ने हर चीज बिकाओ छोड़ो मुझे आप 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 इस आलाइ आप चोड़ू हां नहीं बताव गां तुझे सुर्य आजा अप आप अगे मत बढ़ना आगे मत बढ़ना राजा को पताएगा राजा नहीं राजा नहीं राजा आखिर ये अमीर लोग समझते क्या है पस्टॉप पर खड़ी हर लड़की क्या भिकाऊ होती है अरे तेरे पर कोई बूरी नजर डालेगा ना तो फोट डालेगा अपनों राजा समस्मझने की कोशिश करो इस तारा लाजगरी तुम्हें कुछ हो गया तो कौन है मेरा तुम्हारे सिवा राजा आज हमारे हाला ठीक नहीं है कोई भी हमें कुछ भी कहके चला जाता है कल जब ठीक हो जाएंगे कोई कुछ नहीं कहेगा वो कली तो नहीं आ रहा आएगा राजा जरूर आएगा इंसान मा की पेट से मुठी बंद करके आता है उसकी दुनिया से ही मिलता है और हमें भी दुनिया ही देगी यह 200 ओर यह मेरे 400 शो करो अप उन ब्लाइंड में फिर भी तेरी फट गई क्या फटी नहीं मेरे पास कैश नहीं है और तुम बिना कैश के खेलते नहीं हो अपना स्टाइल है फ्लैश विद कैश राजा तो फिर जीत किया बाप जीतने वाले खिलाडी के साथ खेलने का शौक हम भी रखते हैं शौक बुरा नहीं है बाप अपनी भी एक शर्त है पत्ते ये रहेंगे और खेल तुम्हारे और मेरे बीच होगा किता अपनलल पार झाल एक congratulations कि अ झाल कि दूसर कि बहुत कॉन्फिडेंस से खेलते हो अप उन आइसा ही खेलता है पत्य तो आप उन देखता है इस नहीं और जिसने पत्य देख ली हो उसके हाथ में तीन इक्के हो तो फिर तो उसको सब कोई दाओ पर लगा देना चाहिए यह रहा बंगला यह रही टी स्टेट और यह आप उनकी तस्वीर कौन है यह क्या से हजारों मिल दूर पालनपुर में यह आलिशान हवेली है यह टी स्टेट है और इन सब का मालिक है तुमारा यह हम शकल निर्मल जो लंडन में पढ़ता है और आज किल पालन पुराया हुआ है यह उसका बाप राय बहादुर चिनाय कार एक्स्टेंट में मारा गया है यह निर्मल की सौतेली मा सोनिया है और यह दीवान बलदेव जो कारोबार समालता है और यह मामा मालिक चंद सोनिया का नाकारा भाई यह गुड़ी है सोनिया की बेटी सौतेली बेहन होने के बावजूद भी निर्मले से बेहत प्यार करता है तुम्हारा ये पूरा स्टोरी अपून के भेजे में नहीं आया भाई। मैं तुम्हारे बारे में सब जानता हूँ। सैक्लों बार चेल की हवा खाने के बाद भी तुम्हारे पास दोगस जमीन नहीं जिसे तुम अपना कह सको। अमीरों पर गरीबों का हक चीनने का आरोप तो लगाते हो। लेकिन किसी अमीर से आज तक अपना हक नहीं चीन सके। आज मौका है। चीन सकते हो। करना क्या है। तुम्हें अपने इस हमशकल की जगह लेनी है। दिमाग मेरा और सूरत तुम्हारी। सूरा तूरा तो ठीक है लेकिन ये मेरा हमशकल दीवार पर लगा कोई फिल्म का पोस्टर नहीं है जिसको तुम निकालेगा और आप उनको उदर चिपका देगा ये गोरिया कोई बड़ा अदमी दिखता है इसको अटाएगा कैसे उसका प्लान मेरे पास से सारा इलाखा मेरे अंदर में आता है क्या आप बात बोलता है बाप फिर तो ये प्लान फेल होईगा इचनी इस काम के लिए मैं तुम्हें 25 परसेंट दूँगा नए आप उनका हिस्सा 50-50 होगा क्यूंके ये काम आप उनके अलावा इस दुनिया में और कोई नहीं कर सकता क्यों आए के नहीं ओके टन 50-50 बाग़ी बात यहों निर्मल के बारे मुझे ट्रेल्स में तुम्हें देता रहूंगा वक्त आने पर तुम्हें निर्मल की जगाली नहीं होगी फिलहाल कुछ कैश रख लो राचा तुम कितने बदल गए हो सच पुछ के राजा लग रहे हो आँ निशा जब जेब में पैसा हो आदमी नाम हीच का नहीं अस्कलीच राजा लगता है अब तेरे को यह सब करने की जुरूत नहीं अब तेरे सारे अर्मान आप उन पूरा करेगा आप आप आपिरा आपा आपए राजा ये क्या करते हूं ये कोई शराफत है शराफत नहीं मिशा ये मुहबत है ऐसा नहीं अरुमान जाग जाए ऐसा नहीं अरुमान जाग जाए चल लेकी दूसरे से दूरे भाग जाए अच्छा, मैं चलता हूँ, जाओं, हाँ, जाओं, ओके, सी यू, बाइ बाइ अच्छा हुआ वो चली गई, बरन खया मत हो जाती मुझे उससे दर लगता था, मेरा दिल धक धक परता था अच्छा, फिर तू, येस, आई लव यू भूल कया था बात कोई, मैं वो कहने आया हूँ, छोड़के ये दुनिया तेरे दिल में रहने आया हूँ देखो हम पास जो आएंगे, दूर न फिर जा पाएंगे ठीक है बाबाबाब, जाता हूँ है ओके, सी यू, टाटा, बाइ बाइ ओके, सबस्क्राइब दो, मैं भूली तो यू, यू अलाव यू, निश्या इंविद्न करकराई करते बाइब करते दीक प्रके, करते रह दूए करते जो बाइब करते जो आमविद्न मर्जी है यही मेरा तो एक उसूर नहीं हम तो दूर रहे ये सिंद मासं को मन्जूर नहीं कच्छे ठागे में बंधे हुए चले आए हम खिचे हुए जागते है तो अरमान जाग जाए सोए हुए तो फान जाग जाए चलो एक दूसरे के संग भाग जाए सकती सबस्दू कही बंधे है को हर कै देंड़ा मा, मा, भाया को रोको, वरना एक न एक दिन इनका अक्सिदेट जरूर हो जाएगा, कितनी फास गाड़ी चलाते है, बाप प्रेबाप, मेरी तो जान ही चली गई तुम्हारा इस तरह तेज गाड़ी चलाना मुझे भी अच्छा नहीं लगता वो तेज गाड़ी ही थी, जिसने हमसे तुम्हारे पिताजी को छीन लिया, मेरी दुनिया उचार थी, अगर तुम्हें कुछ हो गया, तो लोग कहेंगी कि सौतेली मा थी, मेटे का खयाल नहीं रखा ठीक है मा, अब मैं कभी तेज गाड़ी नहीं चलाऊंगा, लेकिन आज के बाद आप कभी अपने आपको सौतेली मा मत कहना, पॉमिस गुद मॉर्निंग निर्मर बेटा, गुद मॉर्निंग दिवान अंकल, बेटे ये कुछ पेपर्स हैं, इन पर साइन कर दो, मुझे कुछ मशीन्स खरीदने के लिए दिल्ली जाना है, अंकल ये सब काम आप मा से करवाईए, मैं पांच साल के बाद लंडन से आया हूँ, द और चालाक से, हाँ, ओ कैसे, अरे पहला किया नौकर, मगर नाम उसका रखा मालिक राम, अरे कमीना है तो मेरा नौकर ही, लेकिन तक्दीर के सितम से मुझे इसे मालिक कहना पड़ता, नहीं मामे, चालाक तो तुमारे मावाव थे मामा जी, नाम रखा मानिक चन, और ये नि वरना फाइजाबाद में किसी चीज की कमी नहीं थी, अरे, छे वक्त की रोटी तो टाइम टाइम से मिल जाया करती थी, लेकिन ये कमबक्त कभी चाहीं पर खाना नहीं देता, तुम्हारे खाने का टाइम कंसा है मामा जी, हर दो घंटे में तीन बार खाना खाते हो, चुप दो इदर ला, और ये मामा के लिए मलाई, वह, मालेक, बरसों बाद ऐसी मलाई खाई है, फैजाबाद की याद आ गई, मजा आ गया, मजा तो कल सुबह आएगा मामा, गाजियाबाद की याद आएगी, जब बातरूम में देर्ड मिटर मल-मल निकलेगी, छूटे माली, आप का जा रहे, सोचता आपने टी गाडन देखाऊ, पांच का साथ, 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 आमिल खान की फिल्म है, पांच का साथ, ये ले सात रुपे एक टिकेट दे, एक टिकेट मुझे भी दे, है आड अरे संद्ध और पांच वरावज हमारी चुटी होगी पिरव चुल्म पहुदिखने जाएंगे कैसे हर तु medker कर मत कर तो रुपया जादा किस बात का लेती हूं शेरू जा अरे इतनी जल्दी पांच बच गया अरे कहा जा रहे हैं तुम लोग अपने घर अभी से जा रहे हैं श्ट्टी की घंटी सुना नहीं दी और वो गंटी तो सुनाइधी लेकिन मेरी घडि में तो अभी चारी बज़े आ हैं तुमारी घडि का इमान धर्म थोड़ी हैं बूडे ठी बूड़ी घड्री हा वह फाट अंधिया तुन्हें मुकादम को अलू बनाकर हमें छुट्टी तो दिला दी अब दसकों सदूर सिनेमा हाल कैसे ले जाएगी वो देख आ गया बक्रा आहा जैसे वो गाड़ी हमारी लिए ही आ रही है अरे तु देख तो सही शेरू अरे कोई है जो इस बेरहम को पुलिस के हावाले करते देखिये आपका कुट्ता जान भूच कर मेरी जीप के आगे कुदा है जान भूच कर आरे यह तो कुट्ता है इसे क्या मुलम जीप का आगा पीछा क्या होता है अरे तुम तो इंसान हो तुम ने क्यों मोटर चड़ा दी आपके कुट्ते को कुछ नहीं हुआ है इसे हम आस्पिरल ले चलते यह ठीक हो जाएगा चलिए आझ आख और और गाontव के में फंच है आख धिस नेंच सपीह जव है चैना नोक्रीम होगुरु족ार के क्यों ड़क्री तुरी कंग श्तकती है अब है क्विम गछाब चैक च्टीपांतनान हितिक होो अ Makesh अच्छा अरे अस्पताल आ गया है यहां तो कोई अस्पताल नहीं है यह तो सिनिमा होल है पता है हमें यही तो जाना है चलो रहे इसका मतलब है कि तुम लोगों ने मुझे उल्लू बनाया अब फॉरिन यहां से निकलो वना लोग कहेंगे कि गाउ की छोड़ी ने शेहरी बापु को उल्लू बनाया अच्छा अब फाल तो बगबग मत करो हमारी फिर्म शुरू हो रही है चलते हैं जैराम जी की तब हमें शेहरी बाबु जीप में नजर आया और मेरे इशारे पर शेहरी जीप के आगे कूद गया अरे यह सब तो डर गई थी मैंने कहा डरो मत तो रूपया ज्यादा किस बात का लेती हूं यह लोग कल तो हम लोगों ने उसकी ऐसी हालत की कि वो बेचारा हमें खाब में अरे चोटे मालिक इतने वर्सों के बाद आप यहां आईया आईया मुझे इन सब का अभी और इसी वक्त हिसाब चाहिए जी चोटे मालिक है इसका मतलब है तुम लोगों ने वह हरकत छोटे मालिक साथ की आप समझाओ के तुम लोगों की नौगरी गई अब मुझे ही कुछ करना पड़ेगा हुआ है झाल अरे ओ शेहरी बाबु हमी माफी दे दे तु हमने न तुझे पहचारा पबर बाबा दोपा खा गए हम तु निकला चुपारुस्तम अरे ओ शेहरी बाबु हमी माफी दे दे तु हमने न तुझे पहचारा पबर बाब दोपा खा गए हम तु निकला चुपारुस्तम तु निकला चुपारुस्तम तु निकला चुपारुस्तम जो चाहे हैं तु निकला चाहे हैं जो चाहे रिश्वत लेले करते हम को जुर माना करते हम को जुर माना मो बरे बाबा दोपा खागए हम तु निकला चुपारुस्तम लाले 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 लालो कर घुसा यार जरा सा, घुसे में प्यार जरा सा हस दे एक बार जरा सा हख कर घुसा यार जरा सा घुसे में त्यार जरा सा हस दे एक बार जरा सा हस दे एक बार जरा सा तु हम से रूठ न जाना तु हम से रूठ न जाना बबर बबथो का खा गए हम तू निकला चुपा रुस्तम अरे ओ शेहरी बाबु, हमें माफी दे दे तू हमें न तुझे पहचाना, अरे ओ शेहरी बाबु, हमें माफी दे दे तू हमें न तुझे पहचाना, अरे बाबा धो का खा गए हम तू निकला चुपा रुस्तम तू निकला चुपा रुस्तम, तू निकला चुपा रुस्तम, तू निकला चुपा रुस्तम बस बस, बहुत हो गया, माफ कर दिया तुम लोगों को सच, छोटे मालिक, हमें बस एक ही शौक है, फिल्में देखना, जब तक हम फिल्म ने देखते हमें नीन ने आती तुम लोगों के लिए काम से ज़्यादा फिल्मे देखना जरूरी है नहीं छोटे मालिक, अब तुम आ गयो, अब हम काम छोड़के फिल्म देखने कभी नहीं जाएंगे या नोकरी बजगई मालिक राम, बहुत दिनों से ये फैजाबाद की कोई ख़बर नहीं छपी पेपर में मामा जी, आपके फैजाबाद में मंदिर तो होगे न हाँ हाँ है, मंदिर है, मस्चिद है, एक गुर्दवारा भी है तो वहाँ जाके भीक मागो नहीं, यहां क्यों पड़े हो क्या बोला दूने, कुछ नहीं, अरे वा, हैट अच्छी है, चलो उटो, सोबा साफ करना है मैं जिस जगे बैठता हूँ, तो वही जगे साफ करने के लिए पहुंच जाता है आप जिस जगे बैठते वही जगे गंदी हो जाती है नमस्ते, नमस्ते मामा फैजावादी, पाइलागू, पाइलागू जी ते रहो आगे हिलन कर, हिलाते हिलाते, मामा मामा, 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 यह रहा आपका नजराना वो जो आपने मुझे निर्मल्टी एस्टेट में काम दिलवाय था ना, उसके लिए जी, सुनो रामपाल, यह सारी फैलें निर्मल्टी एस्टेट की है, तुम इन्हें अच्छी तरह देख लो, आप इस एस्टेट को तमाम कानूनी सला हम देंगे, देंगे ना, जी सर, गुड, देंगे सर यह लीजे, निर्मल्टी एस्टेट की फैल है इसमें टीस्टेट की तमाम जानकारी है, लेकिन निर्मल्ट चिनाय की दस्तखत नहीं है भाया, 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 वो, वो मेरी चेन एस्पी थापा यह चेन किसकी है मेरी छोटी बेहन की इसे हवालात में बंद कर दूँ देखिए मुस्टे, आपको मेरे साथ पुलिशेशन चलना होगा ठीक है, बड़े आसान दस्तखत हैं आपके कोई भी निकल करके आसानी से आपके बेंक से लाखोर उपे निकाल सकता है SP साहब, जो दिखने में आसान होता है, उसे कॉपी करना उतना ही मुश्किल और वैसे भी आप घबराये मत जाइदात मेरे नाम जरूर है लेकिन चेक और बिजनिस मैटर्स में दस्तखत मा के चलते हैं मैं तो यहां रहता नहीं हूँ इसलिए power of attorney मैंने मा को दे रखी है बहुत अच्छी बात ने बल चनाय साहब मगर आपको अपने देश में रहना चाहिए कभी-कभी एक हाथसार जिंदगी में बहुत कुछ बदल देता है डैडी के घुजर जाने के बाद यहां जी नहीं लगता है हमेशा उनकी याद आती है anyway SP साहब मैं चलता हूँ चलो गुड़ी तेरा दस्थखत copy करना मुश्किल नहीं है निर्मल अगर मुश्किल था तो तेरा दस्थखत हासिल करना साहब आपने मुझे चोरी करने के लिए कहा आप ही ने पकड़ा और आप ही मुझे पैसे देकर छोड़ रहे हैं आज की बाद बालनपुर में नजर मताना बावा दिवान जी पूरे दो लाक रुपे हैं माल मैं आज ही ले जाओंगा कल सुबो को डिलिवरी देनी है पार्टी को ठीक है ट्रक्स लेकर रात को फैक्टरी आ जाना मामा मानिक चंद तुम्हें माल दे देगा टांगा रुको चल चल बांजा लंडन से आ गया है वो यहां कहीं टपक गया ना सब की हजामत हो जाएगी तक्दीर के सितम से फैक्टरी की लाइटे जल रही है यह लाइटे जल कैसे सकती है आज तो छुट्टी का दिन है जल्दी, जल्दी का दिन है शेरू, जाओ चलो मिया अरे बावा यह कहा से आगया शेरू, छोड़ने मत इसको यह लोग कहा से आगया चल, चल, हट आज छोटे मालक सबसे बड़ा नाम तुझे ही देंगे चार तरफ तेरी चर्चा होगी इतना सब कुछ पाकर हमें भूल तो नहीं जाएगी न साथियो, कल राज जो आप लोग ने फैक्टरी का नुकसान होने से बचाया है उससे यह थाबित होता है कि आप लोग इस फैक्टरी को अपना समझते हैं कि जो इनाम मैं आप लोगों को देने जा रहा हूँ वो इनाम मेरी इसी खुशी का एक छोटा सा हिस्सा है पहला इनाम गुलाबो संधिया यह क्या पहला इनाम तो तुझे मिलना चाहिए था दूसरा इनाम है कजरी तीसरा इनाम है जुमकी और अब आखिर में यह सबसे खुबसूरत इनाम उसके लिए जिसने कुछी मुलाकातों में मेरे दिल में एक खास जगा बना लिये भाई कितनी बेशर्मी से तेरी तारीफ कर रहा है यह चेन मैं अपने हातों से उसके गले में डालूँगा झाल वाई झाल प्लाँ झाल वाई मुकादम जी शेरू की तंखवा कितनी है शेरू की कुछ भी नहीं छोटे वाले किया तो गुत्ता है जब तुम घदे होकर तुम्हें तंखवा मिल सकती है तो शेरू को क्यों नहीं आज से शेरू की तंखवा पांच सो रुपे महीने होगी आज आज आपने मुझे गदा कहा तो बड़ा अच्छा लगा क्यों क्यों कि बच्वान मेरी मा मुझे प्यार से गदा कहती थी चलो अभी आप जाकर मेहमानों का खयाल रखिए जी कि पूशी इनाम ना बेकर तुम्हें खोश भी ना इतनी भीड नहीं थी कि तुम मुझे दEक न सको फैक्टिली का हरादमें तुम्हें दिखाए दे रहा था हरादमें को तुम्हें इनाम दिया सम्मान दिया तुम्हें क्यों दुखर है क्यों कि बचतुरी होने य Serial से मैं इसलिए कि तुम इनाम के लाइक नहीं हो तुम प्यार के लाइक हो मेरे तिल में मैं हूँ तेरे दिल में, तू है मेरे दिल में, मैं हूँ तेरे दिल में, तू भी मुश्किल में, ऐसा ही होता है प्यार में, चुपते हैं काटे बाहर में तू क्या करी मेरे साथ करों तू है मेरे दिल में मैं उते दिल में तू भी मुश्किल में मैं भी मुश्किल में ऐसा ही होता है जार में चुपते हैं काटे बाहर में तू क्या करे मैं क्या करू मिलके तुझे ऐसा लगा अब तक रहे हम कैसे जुदा मिलके तुझे ऐसा लगा अब तक रहे हम कैसे जुदा एक दूजे में हम खोने लगे हैं आगल दिवाने होने लगे हैं तू क्या करे मैं क्या करूँ तू है मेरे दिल में मैं हूँ तेरे दिल में तू भी मुश्किल में मैं भी मुश्किल में ऐसा ही होता है प्यार में चुपते हैं काटे मार में तू क्या करे मैं क्या करूँ करे मार में ना रोशनी ना चांदनी एक आग है ये दिल की लगी हम डोनों इसमें चलने लगे हैं दिल पे ये चादू चलने लगे हैं तू क्या करे में क्या करो तू है मेरे चल में मैं हूँ तेरे चल में तू भी मुश्किल में मैं भी मुश्किल में ऐसा ही होता है प्यार में चुपते हैं काटे बहार में तू क्या मरे में चाव करों तू है मेरे रिल में तू भी मुश्किल में निर्मल नहीं राजा अब लगता है ना बिलकुल तेरे निर्मल जैसा बिलकुल निर्मल राजा इस तस्वीर को भी अच्छी तरह से देख लो ये संध्या है निर्मल इससे प्यार करता है और बहुत जल्द ही ये दोनों शादी करने वाले हैं सही चीज़ अब आप राजा अब तुम्हारा खेल शुरू होगा आज तक तुम सिर्फ चोटी मोटी चोरियां करते आयो पहली बार इतना मड़ा काम करने जा रहे हो करोडों का खेल है होश यार रहना तुम ये सब क्या है कौन ही आदमी क्या प्लान बन रहा है किसके घर ढाका डाल रहे है राजा मैं तुम्हें ये सब नहीं करने दूगी और प्लान बन रहे हैं और आप अपने नजर से मर्द का कद और हद थोरो नाप सकती है और तु तो मुझे कोई बहुत गिरा हुआ आदमी ने ज़राता है निशा एसपी तुम जाओ आप उन्च समझाता इसको एसपी ये एक पुलिस ओफिसर होके तुमसे इतना घिनोना काम करवा रहे है कौन सा घिनोना काम किसी अमीर को लूट आपना हग चीनना है देख ये शकल देख मिलती है न आप उन से भगवान ने ये शकल आप उनको इसले दिये कि आप उन निर्मल की जगा ले सके उसकी दौलत हासिल कर सके अब आद्मियों की जगा मशीने काम करेंगी अब मशीने गलवड करेंगी तो मैं किसके पैसे काटूँगा तुम लोग गलवड करते थे तो पैसे काटेता था ना तुम सब लोग यहां क्या कर रहे हो आज काम काच बंद है क्या तुम सबको नौकरी से निकाल दिया गया दिवान जी आपने हमें नौकरी से क्यों निकाल दिया फैक्टरी में मशीने आ गई है अब हमें जादा मजदूरों की जरूरत नहीं है आपको मजदूरों की जरूरत नहीं है लेकिन मजदूरों को काम की जरूरत है छोटे मालिक उससे बात करने की कोई ज़रूरत नहीं है, यह फैसला निर्मल का ही है उसी ने सब के साथ तुझे भी फैक्टरी से निकालने का फैसला किया है वा दिवान जी, खुब बदला लिया उस रात का, अब हमें चोरी करने से कोई नहीं रोक सकता एई संधिया संधिया क्या हो गया तुमें, इतनी देर से आवास दे रहा हूँ, सुना नहीं देता क्या सुनना चाहते हो जो तुम कहना चाहते हो, वो हमने दिवान से सुन लिया दिवान अंकल क्या बात है निर्मल मेरा नाम लेकर आपने इन लोगों को नौकरी से निकाल कर जो गिरी हुई अरकत की है उसके लिए इसी वक्त आपको इन लोगों से माफी मांगने होगी ये तुम्हारा मालिक काना तेवर बोल रहा है या इस मजदूर लड़की की महबत का जादू दिवान अपनी हद से आगे मत बढ़ना एक दो टके की लड़की का हाथ ठाम कर तुम मुझे मेरी हद बता रहे हो खामोश तुम्हारी हद क्या है हमारे टुकडों पे पलने वाले एक मामूली से दिवान तुम्हारी हमत कैसे हुई मेरे बेटे से उची आवाज में बात करने की और जिसे तुम दो टके की लड़की कह रहे हो वो हमारे खांदान की होने वाली बहु है अपनी बद जबानी के लिए मेरे बेटे से माफी मांग वरना इसी वक निकल जाए यहां से सॉरी अब आप लोग भी अपने अपने काम पर वापिस जाएए आज के बाद आपको कोई तकलीफ नहीं होगी चलो भी चलो फूकम होगी है चलो काम बे नाराज हूँ तुम्हें रांटे हुए मुझे भी अच्छा नहीं लगा लेकिन मैं क्या करती तुम तो जानते हो सारी प्रापटी निर्मल के नाम पर है कमबाखत तुम उझसे ये कहने आई हो कि सारी प्रापटी निर्मल के नाम है इसलिए तुम जब चाहो जहां चाहो मुझे जलील करोगी सब के सामने मेरी बेज़त ही करोगी जिसने तुम पर अपनी इज़त निचावर कर दी हो तुम्हे अपना जिसन सौप दिया हो वो तुम्हारी क्या पेज़त ही करेगी कुछ तब मेरा मान रखो मुझे अभी यकीन नहीं हो रहा है कि तुम्हारी मेरी शादी होगी क्यों अब तो माने भी तुम्हे भव मान लिया है मेरे यकीन रखो लंडन से आते ही मैं तुमसे शादी करूँगा क्या तुम वापस लंडन जा रहे हो हां लेकिन सिर्फ थोड़े दिनों के लिए मुझे अकेली छोड़कर अकेले क्यों तुम्हारे पास मेरा दिल जो है और जो दिल में रहते हैं वो दूर रहकर भी दूर नहीं होते हमेशा साथ होते हैं मेरे माली को हमार ला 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 सत्पाल चाचा क्या सत्पाल जिन्दा है हाँ बाबा मैंने अपनी आखों से देखा अस्पताल वाले ने पकड़ कर ले गए लेकिन बेटे बाबा मैं सत्पाल चाचा को पैचाने में भूल कर सकती हूं क्या मैं भी वो हासा कैसे भूल सकता हूं जिसमें मालिक के साथ सत्पाल भी मारा किया मालिक के साथ कौन था उनका मालिक आपके पिता जी है मेरा भाई सत्पाल उनका ड्रैवर था इसका मतलब अगर वही सत्पाल है तो मेरे पिता जी का एक्सेंट नहीं हुआ क्योंके सत्पाल तो मेरे मालिक को माई डाला, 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 मेरे मालिक को मा हमें तो ताजुब था, कि आज तक इससे मिलने कोई आया क्यों नहीं? डॉक्टर साथ, क्या ये ठीक हो सकते हैं? क्यों नहीं? अगर आप इसे शहर के किसी बड़े अस्पताल में ले जाकर इसका इसका इलाज करवाएं, तो ये जरू ठीक हो सकता है. टीवी क्यों बंद कर दिया? क्या बात है पिठे? मा, पिताजी की मौत कैसे हुई? कार अक्सिडेंट में, सब जानते हैं, उनके साथ उनका ड्राइवर सत्पाल भी मारा गया. नहीं मा, पिताजी का अक्सिडेंट नहीं खून हुआ है. और सत्पाल मरा नहीं, जिन्दा है. ये, ये क्या कह रहा है तू? एक्सिडेंट तो एक फरेब था, हमारी आखों को धुका देने के लिए. क्यूंकि सत्पाल के मूप पर एक ही रठ है. मेरे मालिक को मार डाला, मेरे मालिक को मार डाला. और क्या कह रहा था वो? हमारी बदकिस्मती मा, कि उसकी यादार जा चुकी है. वो पागल हो गया है. लेकिन वो ठीक हो सकता है. मैं उसे दिमागी इलाज के लिए शेहर ले जाओंगा. और जब तक मैं पिताजी के हत्यारों का पता नहीं लगा लेता, मैं लंडन नहीं जाओंगा. मैं यही रहूंगा तेरे पास मा. यह कैसे हो सकता है? नहीं, यह नहीं हो सकता. बलदेव यह सच है. निर्मल का बदला हुआ रुक सत्पाल के जिन्दा होने की गवाही दे रहा है. लेकिन मैं कैसे यकीन करूँ? मुझे आज भी याद है वो रात. जब मैं और तुम. कहां गए आपके वो लीगल पती राय साहब? एपोट. आज वो अपनी पहली बीवी की निशानी अपने लादले बेटे निर्मल को मिलने लंडन जा रहे है. बहुत प्यार करता है अपनी वारिस्तार को. प्यार तो वो मुझे भी बहुत करता है. लेकिन जो सुकून मुझे तुमारी बाहों में आकर मिलता है, उसकी बाहों में नहीं. कैसे मिलेगा? पती और महबूब में यही तो फर्क होता है. अरे क्यों रो रही है तकदीर की मारी? जो कुछ हो रहा है ना, वो तो होता ही रहेगा, तकदीर के सितम से. सद्पल, जी, तुम यही रुको, चार बजे अएरपोर्ट वापस जाना है. इस फ्लाइट को भी आज ही लेट होना था. मैं तो समझता था, वैश्या सिर्फ बाजार में बैठी वह उरत होती है, जिसके मांग में किसी के कॉल का सिंदूर नहीं होता. जिसकी कलाय में किसी के नाम की चूड़ी नहीं होती. जिसके गले में किसी की बंदिश का मंगल सुत्र नहीं होता. मगर तू, तू तो उन वैश्याओं से भी बत्तर निकली, जो पर्दे में होकर भी पेपरता होती है. और तू, तेरी जगह अगर मैं साम से दोस्ती करता तो वो डस्ता, मगर इजद से कभी नहीं खेलता, मैं तुझे जिन्दा नहीं छोलूँगा. करते हैं तू. व्सुम्हार हटरी कि एसे थे जब झाल, यहुआ झाल, यहुआ झाल, यहुआ झाल, यहुआ झाल कि अबरा नहीं पच क्या अरे ये तो अच्छा हुआ उसकी आदाश चली गई तकदीर के सितम से वरना हम सबको हदकडी लग जाती ही हदकडी तो अब भी लग सकती है निर्मल सत्पाल को लेकर शहर जा रहा है उसका इलाज करवाने अगर वो ठीक हो गया तो ठीक तो वो तब होगा जब निर्मल शहर पहुंचेगा सत्पाल अगर राय बहादूर के साथ नहीं मरा तो उसके बेटे निर्मल के साथ मरेगा देखो निर्मल, हमने सत्पाल को बेहुशी का इंजेक्शन दे दिया है, चिंता की कोई बात नहीं, सुबाद तुम्हारे शाहर पहुंचने तक इसे होश आ जाएगा थैंक्यू दॉक्टर, अल्दे बेस्ट वो दिखो जारा है, जाने दो कितनी दूर जाएगा उसके कार में बाउम है, कुछी मिंटो में एक धमाका होगा, और सब खतम चलो उसकी मौत का तमाशा अपनी आँखों से देखते है चला था कमीना अपने बाप के कातिलों की तलाश में, खुदी मर गया आप मुखागनी रंगी, हाँ, आप नारी हैं, अपने ही संतान को अगनी दे सकेंगी जब नारी संतान को चन दे सकती है, तो अगनी क्यू नहीं दे सकती मैं अभागन इसकी सौतेली मा, इसे चन देने का सौभागय तो नहीं मिला कम से कम अगनी तो देने दीजिए परना इसकी आत्मा को से की, सौतेली मा थी, कुछ नहीं दिया कर दो एक पंजाबन दिल चुरा के ले गई सोना सोना दिल मेरा सोना अबे ओ, हराम खाओ, हवेले में मातंग हो रहा है, तेरे जवान भांजे की मौत हुई है, और तू सच सबर रहा है, लोगों का रोलो के बुरा हाल है, और तेरे आखों में पसीना तक नहीं, बगवान करे तेरे मौत पे कुता भी न रोए, तेरे अर्थी पर जुतो की माला च जी जी जा, चोथे में जड़ा इंतजार हो रहा है, हम तो बिलकुल बे सहारा हो गए, एसपी साब, पहले राय बहादुर जी और अब निर्मल, तो उन्हों कार अक्सिडेंट में चले गए, क्या बता हूँ अगीन साब, मेरा तो कले जा भट रहा है, जब से भाजे की मौत हुए है, अनका एक डाना पेट पे नहीं गया, पाली पीता हूँ, आसु बनका बहार निकलाते है, वसीयत लाए है, हां, बैना, वकील साब आए है, वसीयत की बात करने, वसीयत, मेरे मेरे मेटे किचिता की आगा भी थंडी नहीं हुई, और तुम्हें वसीयत की पढ़ी है अरे क्या करूगी मैं यहावेली, क्या करूगी इस दॉलत का, मेरा सब कुछ ले लो, मगर मेरा निर्मल मुझे वापिस लादो, मेरा बच्चा मुझे वापिस लादो सोनिया जी, तुखों की बिजली हम सब पर गिरी है, होसला रखिये, यह बात सिर्फ एस्टेट और जैदाद किरी, इसके साथ जुड़े बहुत लोगों के परिवार है, अगर इस समय आप एस्टेट की बाग डोर अपने हाथ में नहीं लेंगी तो, तो सब कुछ खतम हो ज क्या है यह, जी एक नोटिस है, जाइदाद आपके नाम करने से पहले, इस नोटिस को इस्तिहार के तौर पर अगबारों में देना होगा, साथ दिनों के अंदर अगर किसी आदमी ने जाइदाद का दावा नहीं किया, तो जाइदाद आपकी हो जाएगी, प्लीज साइन इ क्या, राजा अब तक महीं पहुचा, शायद भगवान ने उसके आखे खोल दिये, अस्वी साहब, हम लगपती के तरह जीना ज़रूर चाहते हैं, लेकिन इस तरह लगपती बनना नहीं चाहते, मुझे खुशी होगी, अगर राजा ने आपका काम करने का इरादा बदल दि जो अजगर के मुँ में जाने के बाद सिंदगी की बात करते हैं, राजा खुद बदल सकता है, लेकिन अपने उन्हे रादों को नहीं बदल सकता, जो उसने मेरे लिए की हैं, बड़ा भरोसा है आपको अपनी आप पर, लोहे का स्वाद लोहार नहीं, वो घोड़ा जानता है, जिसके मुँ में लगाम होती है, मेरा नाम भीम थापा है, दगा भी मुझे दगा देने से डरता है, राजा तो मेरे हाथ का वो प्यादा है, जिससे मुझे हवेली की बिसात जीतनी है है? करिंगा तेप क्यों बज़ गर दिया? पागल हो गई क्या? मैं पागल हो गई हूँ तुम सब गंदे लोग हो भाया के मौत पर आशु भाने के बज़ाए? तुम आच रहे हो गुड़ी यह क्या बखवास कर रही हो जाओ अपने कमरे में नहीं मैं आपने कमरे में नहीं जाओ तुम जाओ यहां से अगर तुने मुझसे जबान लडाए न तो मैं नहीं नहीं मौगिन इसे मत मारी है यह बच्ची है ना समझ है तू चुप इस बच्ची को हाथ मत लगाई है निर्मल बावु इस दुनिया में ने इसका मतलब यह नहीं आप इस बच्ची पर अत्याचार करें अब तेरी यह उकात हो गई तु मेरी बहना से जबान लड़ा रहा है अले बहुत सर पर चड़ा रहा है तुझे मैं मैं केता हूँ बहना निकाल दो इसे नवक्री से मुझे घर से निकाल नat की कई जOODरूरत नहीं है मैं खुच जा रहा इस इस घर में कोई नहीं रहा जिदेमारम मालिक कहें लुप मैं लिए लिए- इस मनहूट हो इसी वकर ले जाकर हास्टल में ढाल दो नहीं मैं होस्तिल नहीं जाओंगी आरे कैसे नहीं जाओंगी तू जल देखताओ कैसे नहीं जाओंगी अरे ये आधी रात को पेड़ कहां से गर गया तकदीर के सितम से कि अरे बागी गादू आरे का ये रात प्रेख मुझे बचालो नहीं जाना है क्यों है चोड़े इस नहीं प्लीज मुझे बचालो आवे कहना चोड़े से भाइया अधालिक, तो स्वीट कौन है तू, तू वापस आगे, कौन दया तुझे उसका भाई कौन है तो बहुत जल्दी तेरी आखों का पानी चला गया जो अपने बेटे को नहीं पहचान रही कौन सा बेटा मेरा बेटा मर चुका है लगता है यह कोई बदमाश है मैं अभी पुलीस को फोन करता हूँ हलो एस्वी साब मैं दिवान बोल रहा हूँ हमारी हवेली में निर्मल की शकल का एक आदमी घुसाया है कोई बहरूपिया बहरूपिया आप फॉरन पहुंचाएए ठीक है मैं अभी आता हूँ थैंक यू कर लिया फोन कर ऐसंदी आइए इस्पी साब आईए आई अए जोर में गेट से सीना तांकर सीधा हमारे घर में घुसाया। तकदीर के सिथम से कहा हें वो? क्या बात है ऐसपी साहब इतनी रात को मेरे घर पर क्या कर रहे हो? इन लोगों का मानना है कि तुम सही मानने में निर्मल चिनवय नहीं हो कोई बहरूप यह हो इन लोगों ने कहा और तुमने मान लिया क्या तुम निर्मल कुमार को नहीं पहचानते पहचानता हूँ लेकन ये भी हकीका ते निर्मल मर चुका है उसकी चिता मेरी आँखों के सामने जलाई गई हो सकता है कि ये मरने वाला कोई बहरूपया हो तुम बहरूपये नहीं हो इसका तुमारे पास क्या सबूत है मेरी सूरत मेरी शक्सियत किसी सबूत की मौताज नहीं मैं निर्मल कुमार हूँ राय बादुर जिनॉय का बेटा इस एस्टेट का वारस हाँ अगर इनके पास मेरे निर्मल ना होने का सबूत हो तो पेश करें मैं खुद को तुमारे हवाले कर दूँगा एस्पी साहब इसकी बातों पर यकीन करने की भूल मत कीजेगा ये मेरा बेटा नहीं है हाँ मैं तेरा बेटा नहीं हूँ क्योंके तू मेरी सौते लिमा है लेकिन मैं निर्मल कुमार हूँ तू निर्मल नहीं है मेरा बेटा मर चुका है बहरुपिया निकल यहां से मिस्स जिनाय जब तक इसके बहरुपिया होने का सबूत नहीं मिल जाता तब तक यही रहेगा अगर आप लोगों ने इसके साथ कोई बेजा हरकत की या कोई जात्ती की तो मुझे आप लोगों के खलाफ कारवाई करनी पड़ेगी अंडर्स्टेंट लुट गये परबाद हो गये बेडा गरक हो गया अरे बेना सब कुछ हाथ में आके जाते हुए दिखाई दे रहा है तकदीर के सितम से एक बात बता थापा तूने उस निर्मल को उड़ाया कैसे निर्मल को मैंने नहीं उड़ाया वो तो एक हाजसा था जिसमें वो मारा गया निर्मल को भगवान ने खतम करके हम दोनों का काम आसान कर देख राजा अब जितनी जल्दी हो हवेली से माल निकाल कर खेशक ले और होश्यार रहना अब वो लोग भी खामूशी से बैठने वाले नहीं सारे कागजात तयार हो गए हैं कल तक जैदाद आपके नाम हो जाएगी कल क्यों देखिए हमाई तरफ सो जो नोडिस जारी की गई थी उसमें साफ साफ लिखा है कि अगर साथ दिनों के अंदर अंदर कोई आदमी प्रापर्टी पर क्लेम या दावा नहीं करता है तो विल क के मुताबिक जैदाद आपकी हो जाएगी आज आखरी दिन है अगर शाम तक किसी ने आकर क्लेम नहीं किया तो कल मेरी जैदाद इनके नाम कर दी जाएगी मुझे देखकर तुम्हारे चेहरे का रंग की उड़ गया वकील साहब मैं निर्मल हूँ आप जिंदा है मरे नहीं मरा होता तो तुम्हारे सामने कैसे आता वकील साहब लेकिन मेरे पास तो आपका डेस सेटिपिकेट भी है अच्छा हाँ और मैं तो आपके चौते में विशरीक हुआ था मतलब तुम भी पूरी तरह इन लोगों के साथ हो नहीं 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 निर्मल बाबू मैं किसी के साथ नहीं हूँ मैं तो जो कुछ भी कर रहा सिखाओ तुम मेरी प्रॉपर्टी हतियाने के लिए इन लोगों की मदद कर रहे हो मगर याद रखना अगर तुमने मेरी जाइदात के साथ जरा भी गरबड की तो मैं तुम्हें फ्रॉट के केस में नंगा करके आदालत में खड़ा कर दूँगा ने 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 निर्मल की बात कर रहा है तू हवेली मेरी जाइदात मेरी एस्टेट मेरी ये तेरी बहना का की मालकिन हो गई खामोश चिल्ला मत कर दूँग कर दूँग मैं इसका क्या करूँ इसकी बत्ती बना लेना है वोंदर अने न पाए कर दूँग मैं जा इसका है ये हैं ये वह अनुग है ये यूपिया जो तुमारे मालिक निर्मल की जगा लेना चाहता है ये ये फैक्टरी मेरी है जो कोई मुझे बहर उपिया समझता है वो ये फैक्टरी छोड़का जा सकता है तुमने हत्यार नहीं उठाए क्या तुम्हारी नजर में मैं बहुरूपया नहीं हूँ मेरी नजर में तुम निर्मल भी नहीं हो निर्मल बाबु अपने वर्करों के लिए लड़ते थे वर्करों से नहीं लड़ते थे यही वो जगह है ना संध्या जब इनाम बांड़ते वक्त मैंने तुमसे अपनी महबबत का इकरार किया था यही वो जगह है जहां तुम्हारे हग के लिए मैं दिवान से लड़ा था यही वो जगह है जहा मा ने तुम्हें बहू माना था मैं तुमसे प्यार करता हूँ इसलिए अपने निर्मल होनी की सफाई मैं तुम्हें दे रहा हूँ वरना खामोश यहां से चला जाता तुम्हें भी छोड़कर अब तुम और तुम्हारा दिल जो फैसला करें मुझे मन्जूर है निर्मल हम क्या फैसला करेंगे हम खुद तुम्हारे जूटी मौत पे इतना रुए हैं कि आज तुम्हें जिन्दा देखकर मुस्कुराएं भी नहीं चाता आ गई न तुम भी इसकी बातों के फरेब में इस लूटेरे के हाथों बरबाद हो जाओगे इस फैक्टरी के साथ साथ तुम सब को बेज़ देगा मैं कहता हूँ रोक लो इसे ये सब क्या हो रहा है वही जो तुम चाहते थे इस बहरूपिय ने फैक्टरी पर भी कबजा कर लिया है तुम इस बहरूपिय का साथ दे रहे हो मगर तुम इसका अंजाम नहीं जानते मैं तुम्हें सस्पेंड करवा सकता हूँ मेरी पांच तुम्हारी पांच से बहुत उपर है बलदेव दीवान पर कटने के बाद तु परिंदा भी उड़ान भरना बंद कर देता है तेरे तो हाथ पाऊं दोनों कट चुके हैं अपनी हरकतों से बाज आजा वरना कानून का पट्टा तिरी गर्दन में डाल दूगा फिर लोग कहेंगे अच्छा खासा आदमी था कुट्टा बना दिया आई जी साब, SP थापा मुझे धंकी देता है कहता है कानून का पट्टा मेरे गले में डाल देगा मैं आपसे फिर कहता हूँ, आई जी साब ये एक साजिश है जिसमें SP थापा भी शामिल है आप जानते हैं आप क्या कह रहें आई जी साब, मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ SP थापा शुरू से ही उस भहरूपय की रहनुमाई कर रहा है आई जी साब, ये तमाम तस्वीरें चिनाए खांदान के पूरवजों की हैं ये साल में सिर्फ एक बार बरसी के वक्त निकाली जाती है आज निर्मल के दादा की बरसी है उसे अपने दादा की तस्वीर पैचाननी होगी अगर वो अपने दादा की तस्वीर नहीं पैचान पाया तो आज आपके सामने ये साबित हो जाएगा कि वो बहरूपया है वैसे इन में से उसके दादा की तस्वीर कौन सी है वो, तीसरी सर मिस्टर थापा, क्या वज़ा है कि तुम्हारी लाग कोशिशों के बावजूद, आज तक ये केस सुलज नहीं पाया फिर पुलीस कि ये मेरी हवेली है या मुजरिमों का अड़ा अब यहां तेरे जैसे गुंडे हो, वहाँ पुलीस नहीं आएगी तो क्या, फैज़ाबाद से सादू संत आएंगे, तक दीर के सितम से, आएं, बोले है पंड़ जी, हार दीजे ये सब क्या है याद नहीं तुझे, आज तेरे दादाजी की परसी है तुझे उनकी तस्वीर पर हार पैनाना है हैरान की हो गया, अपने दादा की तस्वीर नहीं पैचानता पैनाओ भांजे, आज तुमारे बाप के बाप की बरसी है, तकदीर के सितम से हमनों, तुए 09ade तुमांशब वा þमांशब यृू कर देख लिए आई जी साब देखा आपने सच्चाई आपके सामने आ गई ये निर्मल नहीं बहरूपया है मिस्टर थापा अरेस्ट रिम सर इंस्पेक्टर सब्सक्राइश निर्मल कुमार चिनोय यूर अंडर अरेस्ट मेरी गिरिवतारे की वज़ा इसलिए कि तुम बहरूपया में थाबित हो गए हो ये तस्वीर दादा की नहीं कुल गुरू की है जानता हूं पंडर जी दादा जी की तस्वीर ये है जब तुम ये जानते थे कि ये तुम्हारे दादा जी की तस्वीर नहीं है तो फिर तुमने इस तस्वीर पर हर क्यों डाला वो इसलिए शायद इस घर के लोग भूल गए हों लेकिन मुझे अपने घर की परंपरा आज भी याद है हमारे घर में सबसे बड़ा दर्जा गुरू का होता है और दादा जी तो गुरू को भगवान से भी उंचा मानते थे अब आप ही सोचिए अगर मैंने गुरू जी से पहले दादा जी को हार पेनाए होता तो दादा जी की आत्मा को कितनी ठेस पहुंचती मगर आप एक बाद याद रखिए मैंने हर कदम अपने निर्मल होने का सबूत दिया है आज के बाद अगर दोबारा पुलीस मेरे घर पे आई तो मुझे मजबूरन पुलीस के खिलाफ एक्शन लेना पड़ेगा सौरी मिस्टर निर्मल अब शक की कोई गुंजाश नहीं रही हाँ आज के बाद अगर इन लोगों ने आपके साथ कोई ज्यात्ती की तो हम इन के खिलाफ एक्शन लेंगे पंड़र जी मेरी मा की तरफ से गरीबों को खाना किला देना तो यह है तेरी साथ तेरी अवकात तेरी असलियत अरे मेरा निर्मल शराब पीना तो दूर शराब को छूता तक नहीं था तेरा निर्मल था ना लेकिन मैं तेरा निर्मल नहीं हूँ तेरे निर्मल जैसा हूँ तू कुछ भी कर ले मगर तू मुझे बहरूपया नहीं साबित कर सकती मा मत कह मुझे मा तेरे मुझे निकला हुए ये शब्द मुझे मा की गाली से भी गंदा लगता है तुझे मा कहना तो मेरी मजबूरी है क्यूंके तुझे मा कहने से ही मुझे ये सारी दौलत मिल सकती है जिस पर तु नागिन की तरह बैठी राच कर रही है दौलत तुझे दौलत चाहिए ना ले ले और ले ये भी ले ले जितनी चाहिए ले ले और दफा हो जा निकल जा मेरे घार से तुने मुझे इतना कमजोर बिजनिसमें समझा है कि मैं तेरे चंद लाख रूपे लेकर यहां से निकल जाओं अरे भगवान ने मुझे वह सूरत दिये जिससे मैं करोड़ों कमा सकता हूं तू एक काम कर पैसे तुझे मैं देता हूं यह पैसे ले और दफा हो जाए यहां से ले मेरी ही दॉलत तू मुझे खेरात में दे रहा है हमारे बीच मा बेटे का रिष्टा नहीं है अब आइंदा हाथ उठाने की कोशिश की तो हाथ तोड़ दूँगा समझी मामा यह लो खीर खीर हाँ क्या हुआ मामे कल रात घर में खीर बज गई थी मैंने सोचा किसी भिकारी को देदू इतने में वो कमीना खुजली वाला कुट्टा आके इसे चाट गया मैं भी फेक देने वाला था फिर सोचा कुट्टे की चाटी हुई खीर क्यों न किसी दूसरे सड़े हुए, गिरे हुए कुट्टे को खिला दू बस तुम्हारी याद आ गई मामे मामे इसे मत फेकना यह डबबे को लेकर मैं सुबा बाथरूम जाता हूँ अगर इसे फेक दोगे तो सुबा बाथरूम में लेकर क्या जाओंगा बहुत हो गया मालिक बहुत हो गया अब तू सीधी तरह नीचे चल और मैं खाना आगा नीचे मत जाना पंगा हो जाएगा वो बेटा पी रहा है लगता है बहुत घुशे में क्या इसलिए बोलता हूं मामे खीर खाले कल सुबा के डबा ले जाओंगा खाले खाले मामा पता नहीं अगली बार खीर कब मिलेगी खाने को और फिर कुटे नहीं तो चाटा है इंसान भी तो पहले जानवर ही था तकदीर के सितम से खाले इसलिए कि तुक पेमेंट कैश कर रहा है यह ले गेट पास और जा माल भर ले अरे हाइदरबादी तु यह क्या कर रहा है दंदा कर रहा हूं मिया दंदा इससे चुप चाप दफा हो जा मेरे ओफिस से यह दिवान किसे बागा रहा है साले नौकर होकर मालिक के आफिस में घुसके बत्तमीजी करता है नौकर कौन नौकर मैं तेरा नौकर हूँ सबान खीच रूगा तेरी सबान कीचे का मेरी एक बात याद रख कली के कुत्ते की आवकाद घर के बाहर तक होती है घर के अंदर मू डाला तो मू तोड़के हाथ में दे दूँगा समझा अरे संध्या तुम निर्मल बाबू आज शाम हमारी बस्ती में शेरत पूर्णीमा का त्योहर मनाई जा रहा है आप आएंगे तो हमारी बस्ती की रौनक बढ़ जाएगी तुम बुलाओ और मैं ना आओं ऐसा कभी हो सकता है अरत आए लात मैं जाएगOOOO ये चांद कोई दीवाना है कोई आशिक बड़ा पुराना है ये चांद कोई दीवाना है कोई आशिक बड़ा पुराना है पिछे किसके ये भागे सारी रात ये जागे ये शमा है या परवाना है दीवाना है ये चांद कोई दीवाना है कोई आशिक बड़ा पुराना है ये चांद कोई दीवाना है मेरे नेल कवारे खज़रारे मेरे बिंडिया मारे लशकारे मेरे नेल कवारे खज़रारे मेरे बिंडिया मारे लशकारे मेरे सपनों में आये मुझे गीत सुनाये मेरे सपनों में आए मुझे जीत सुनाए पंची परदेशी बंजारे हाँ बंजारे मन मस्त मगन हो जाए नारं रूप रतन खो जाए ना मन मस्त मगन हो जाए ना, रग रूप रतन हो जाए ना, मन मेरा केला, ये पुनक मेला, में ने में मिलन हो जाए ना, हो जाए ना मेरे दिल में चुपा है जोर कोई, मेरा दर्द न जाने और कोई मेरे दिल में चुपा है जोर कोई, मेरा दर्द न जाने और कोई इस दिल से निकालो, दिल कैसे समालो, मेरा दिल पे नहीं है जोर कोई, है जोर कोई मेरा दर्द न जाने जोर कोई जिस दिन से तुझ को देखा है, उस दिन से ये मैने जाना है तू मेरे लिए है, मैं तेरे लिए हूँ ये सचबा की अपसाना है, अपसाना है ये चांद कोई दीवाना है कोई आशिक बड़ा पुराना है पिछे किस के ये भागे, सारी रात ये जागे ये शमा है या मरवाना है, दीवाना है कर दो कर दो झाल प्रद करती गाल हाद वाद रख जाद राद नाद जाद, हाद ए राद, हाद जाद, हाद! कर दग자ा मुनंनना थालओ कर मादे! आर रुट कर दो कमारे से जैंनू कर दो कि वरियो चाल चे अाय राहन न हुआ हुआ और स अाय न हुआ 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 हाक यह अ क्या बात है स्पी साहब हवेली से फोन करके किसी ने अर्जंट हमें यहां बुलाया है हमें से तो किसी ने फोन नहीं किया फोन मैंने किया था एसपी साहब मुझे एफ आयार दर्च करवानी है बाग क्या है आज रात जब मैं बस्ती के प्रोग्राम से वापस आ रहा था तो रास्ते में कुछ गुंडों ने मुझे मारने की कोशिश की लेकिन मैं बच गया मैं चाहता हूं कि आप तैकिकात करें कि वो किसके आदमी थे तुम्हें किसी वशक है उन लोगों पर जिनके रास्ते का मैं काटा हूं मेरा इशारा तो आप समझ गयोंगे साफ साफ हमारा नाम क्यों नहीं लेता पुलीस और कानून तो तेरी ही बात सुनेगी कह दे कि तुछ पर हमला भी हमी लोगों ने करवाय है किसी को कुछ कहने की ज़रूत नहीं है मिसेश चिनाओय पुलीस अच्छी तरह से जानती है कि आप निर्मल को निर्मल कुमार चिनाओय मानने के लिए तयार नहीं अब एक बात याद रखना मिस्टर निर्मल कुमार पर दुबारा कभी हमला हुआ या किसी भी हाथ से में जरा सी खराश आई तो इसके जिम्मेदारा आप होंगे और मुझे मजबूरन आप लोगों को हेरासत में लेना पड़ेगा SP साहब अगर मुझे पर दोबारा हमला हुआ तो सेल्फ डिफेंस के लिए मुझे मजबूरन कानून को अपने हाथ में लेना पड़ेगा अपनी आत्मरक्षा के लिए तुम जो चाहो करो मगर किसी की जान मत लेना ओके बुनाइट पटियां समाल के रखना दीवान तेरे काम आएंगी तुम मुझे गलत साबित नहीं कर सका तो गुंडो का साहरा लेने लगा हाँ अब मार मुझे मार मार ना चल मार मार मुझे मैं तो यही चाहता हूं कि तुम मुझे मारे मगर याद रखना दीवान अगर मेरे जिसम पर एक भी खराश आई तो तेरी आज की रात घर पर नहीं हवालात में कटेगी अच्त हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु अब आएंदा अगर तु मेरे रास्ते में आया तो मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूंगा यह राजा यहां क्या कर रहा है यह राजा तुम्हें क्यों मार रहा था राजा कौन राजा बंबाई का छटा हुआ गुंडा है साला क्या तुम तुम जानते हो से हाँ क्या सबूत है तुम बड़े पास हजारों सबूत है और सबसे बड़ा सबूत है राजा का है कौन राजा? किस राजा की बात कर रहो तुम? वही, जिससे तुम प्यार करती थी और जिसके खार आने की रहत अक्ती थी लेगिन बदकिसमती से वह जेलो में ही रहता था कि मैं किसी राजा को नहीं जानती खुबसूरती के साथ साथ जूट बोलने का इल्म भी तुम्हारे पास अच्छा है क्या बक्वास कर रहे हो मैं बक्वास नहीं करता प्रिटी गर्ल मैं तो सिर्फ ये कहने आया था कि राजा जो अपनी सूरत का फरेब देने के लिए मेरी हवेली में गुसा है उसे वापस बुला लो क्योंकि इसमें हम दोनों का नुक्सान है मैं मानता हूँ कि दुम बहुत खुबसूरत हो लेकिन मर्द का दिल आवारा होता है कहीं ऐसा नहों कि तुम उसके इंतिजार में यहां करवटे बदलती रहो अप जो और वो वहाँ इस लड़की के साथ सुहागरात मना रहा हो निरमल मुझे ऐसा लग रहा है कि तुम काफी बदल गयी हूँ अब देखो ना, आज तुम मुझे कितने दिनों के बाद मिल रहे हो जो दिनों बाद मिलते हैं, वो दिनों तक दिलों में रहते हैं मेरी चाबी लाव मुझे दो संधिया संधिया अरे संधिया किसने बोला थो तुम्हे भागने हाँ समल के चला करो उन रासा में चला ठीक नहीं जिनमें फिसलन ज्यादा हो ठीक है मैडम मेरा नाम निशा है मॉंबे साय हूँ जॉर्निलिस्ट हूँ मुझे आपका इंडिव्यू चाहिए राजा साहब मेरा नाम निर्मल है नाम निर्मल है लेकिन आज अब इस स्टेट के राजा ही तो है ना बड़ी मेरमानी होगी अगर आज अब थोड़ा सा वक्त निकाल के मुझे इंटिवी देजे लिवान जी इस बार तुमने सही गोटी फिंकी है राजा अब तुम यह ही कहोगे ना कि जो कुछ भी मैंने देखा वो मेरी आँखों को धोका है राजा तुम घर से अपना नाम बदल के आये थे लेकिन यहां के यहां आके तुमने अपने आपको भी बदल डाला यह तुम कैसी बाते कर रही हो निशा मैंने जो सुना वही देखा तुम्हारी आखे जो कल तक मेरी रुप का आयना थी आज यून में किसी दूसरी के दस्विर बस गई है अब उनकी बात का यकीन करो निशा उसके पाव में मोच आ गई थी छोड़ दुनिया के पाव में कितना मैंने तुम्हारे पाव में अपना दिल रखा है दिल याद रखना एक लड़की सबकुछ बर्दाश्ट कर सकती है लेकिर अपने महभू की बिस्त में किसी सौतन के जुड़े का फूल नहीं तुम्हे क्या लगता है कि तुम्हारा राजा ऐसा कर सकता है राजा तुम्हारा था, तुम्हारा है तुम्हारा रहेगा वो पंगलाकाडी, छुमके कंगना, सब दे देना, उसको सजना वो पंगलाकाडी, छुमके कंगना, सब दे देना, उसको सजना आग लगे उसके जोबन को, दिल मत देना मेरी सौतन को दिल मत देना मेरी सौतन को वो पंगलाकाडी, छुमके कंगना, सब दे देना, उसको सजना वो पंगलाकाडी, छुमके कंगना, सब दे देना, उसको सजना वो पंगलाकाडी, छुमके कंगना, सब दे देना, उसको सजना कर दो कर दो कर दो को तु है उसके प्रेम करोगी मेरी बड़ी बद नामी होगी तू है उसके प्रेम करोगी मेरी बड़ी बदलामी होगी उसका मत बन जाना जोगी भूल के अपनी जोगन को दिल मत देना मेरी सोतन को मत देना मेरी सोतन को उसने गा कर सिल्मी गाना कर डाला तुझको दिवाना उसने गा कर सिल्मी गाना कर डाला तुझको दिवाना दिल मत देना मेरी सोतन को दिल मत देना मेरी सातन को मेरे पास नहीं क्या राजा शूके देख बदन ये आजा सूके देख बदन ये अजा करके बहाने गली में ना जाओ, मिलने किसी परोसन को दिल मत देना मेरी सौखन को दिल मत देना मेरी सौखन को ओ बंगला काडी छुमके कंगना सब दे देना उसको सजना आग लगे उसके चोखन को दिल मत देना मेरी सौखन को दिल मत देना मेरी सौखन को टेप उसमें आओ यह रहा कैसेट कैसेट तो नहीं है तुम इसी वक्त यहां से बंबे चली जाओ तुम मुझे वापस क्यों बेजा जाते हो समझने की कोशिश करो निशा उन लोगों ने तुम्हें मेरा परदा फाश करने के लिए बुलाया यह देखो यह कसेट उन लोगों ने हमारी बाते टेप करने के लिए रखी थी यह तो अच्छा हुआ कि मुझे पता चल गया वरना आज मेरी असलियत उनके सामने आ जाती तो छोड़ दो यह धंदौलात का लालच राजा मुझे कुछ नहीं चाहिए मैं तुमारे साथ किसी भी हाल में जी लूँगी पागल मत बनो निशा मेरी बात मानो और यहां से चली जाओ नहीं मैं यहां से नहीं जाओंगी मैंने तुम्हें उस लड़की के साथ जिस हाल में देखा है वो वह रिबरदाच के इंतिहां थी निशा संध्या से मेरा कोई संबन नहीं है वो मुझे इसलिए प्यार जता रही है क्योंकि वो मुझे निर्मल समझती है और तुम निर्मल बनके उसका फाइदा उठा रहे हो जब तक मैं यहां निर्मल बनकर रहूंगा मुझे निर्मल की हर चीज को अपनाना पड़ेगा संध्या कमीने मकार फरेबी आज तक तु निर्मल होने का फरेब देता रहा मेरे पिहार मेरे जज़बात को खेल कर फेक दने वाला खिलोना समझत रहा मुझे धोका देता रहा तु मैं आज तुझे बे नकब करके ही छोड़ूंगी संध्या अपनी शकल का फाइदा उठाखर तु निर्मल बाबु की ज़्यदाद हत्यानी आया है मैं तेरा यासली चला दूना के सामने लेके आओगी सबको पता दूगी कि तुझे खूनी है दोग है बादर फॉले भी है कि कि इस पी साफ गरी लोकिए गरी लोकिए इसे गिराफतार कीजे यह बहर रुपय निर्मल बाबु नहीं राजा है राजा तुम कैसे जानती हो कि यह राजा है मैंने खुद अपने कानून से सुना है यह राजा है इसे गिराफतार तो लीजे यह राजा है राजा अबाब राजा अगर यह लड़की गाउं तक पहुंच गई तो हमारे तमाम मन्सूम पर पानी फिर जाया रहा तुम किसी तरह निशा को यहां से लेकर जाओ मैं इसे खातम कर देता हूं कर दो कर दो कर दो कर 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 प्रप्रवब भीजूज ही, भीजुगा एप बादे लोगा के लिए पयादे लोगारी, लोगा हुआए, लोगा हुआए. तुम्हें यहां निशा को लाने की ज़रुवत क्या थी? तुम जानतों लोगों के जहन में तमारे बेहरूपय होने का शक आज भी है निशा को यहां मैंने नहीं बुलाया वो यहां कैसे आई यह मुझे कुछ नहीं बता मुझे डबल क्रॉस करने की कोशिश मत करना राजा मैं सिर्फ उपर से पुलिस आफिसर हूँ अंदर से एक ऐसा चलाद हूँ जो तुम जैसे जेब कत्रों को जेब में रख के खूँता है जिस आदमी के लिए पुलीस की जेल छोटी पड़ती हो वो तुझ जैसे पुलीस वाले के जेब में नहीं आएगा कल हमारी गेम का आखरी दिन है कल अप उन सब के सामने अपने पत्ते डिकलेर करेगा लेडीज एंड जेंटलमेन जैसा के आप जानते हैं के मिस्टर निर्मल कुमार आज अपनी तमाम प्रापर्टी की निलामी करवा रहे है और निलामी की शर्ते तो आपको बता ही दी गई है पेमेंट कैश होगा वो भी 500 के नोटों में वकील साहब निलामी शुरू करो जी साहबान सबसे पहले बोली लगाई जाएगी निर्मल टी एस्टेट की जिसकी कीमत हमारे निर्मल बाबू ने सिर्फ दो करोड रखी है दो करोड दस लाक दो करोड बीस लाक धाई करोड धाई करोड एक धाई करोड दो धाई करोड तीन अब बोली शुरू होगी इस शांदार हवेली की 1942 में बनी इस हवेली की कीमत हमारे निर्मल बाबू ने सिर्फ तीन करोर रखी है मेरे सामने मेरी संपत्ति कौडियों के भाव बेच कर तू सोचता है तू यहां से चला जाएगा कौन रोकेगा मुझे तू जब तू मुझे इस हवेली में आने सी नहीं रोक सकी तो जाने से क्या रोकेगी और अरत है औरत के दाएरे में रह वो सीता थी जिसके सामने लक्षमन रेखा खीची गई थी मैं दाएरे में रहकर अपनी बर्बादी का तमाशा नहीं देख सकती तो क्या करेगी तूने अभी तक मेरा असली रूप नहीं देखा तेरा कोई भी रूप मेरा रास्ता नहीं रोक सकता तू आज तक मुझे बहरूपिया साबित करने की कोशी करती रही लेकिन नाकाम रही मगर आज जाते हुए मैं तुझे हकीकत बताता हूँ मैं बहरूपिया हूँ मेरा नाम राजा है आज तेरा सब कुछ लेकर जा रहा हूँ मैं अगर तुझ में तम है तो मुझे रोक ले नहीं तू नहीं जा सकता हाट अगर तुझे रहा हूँ अगर फड़ नहीं तू fandom के उत्वेशने चराओ यप जिस एक insert अ रहा हुआ मैं तुझे रहा कहले अारप मैं तुझे रहाँ तुझे रहे हुम तुझे रहा हुम जा czούँ फईव़ चरोढ कीं परिन्हर मैं तुझे वहाँ वहाँ Explσत क्वं रहाँ कमीने तू क्या समझता था तू मेरी संपत्ती इतनी आसानी से ले जाएगा इस संपत्ती के लिए मैंने अपने पती की जान ली अपने सौतेले बेटे की हद्या की तो क्या तुझे छोड़ दूंगी बहुत खूब जब मैंने तुझे निर्मल के चौथे पर छाती पीट पीट कर रोते हुए देखा था तब तु मुझे मम्ता में सराबोर एक माह नदर आई थी मगर तू तो बहुत उंचे दर्जे की औरत निकले पती और बेटे के खून के बाद एक और ताजा हो इतनी जल्दी नहीं थाबा अभी आपून जिन्दा है आपून जानता था कि नागिन बदला लेती है इसी लिए आप उन्ने बुलेट प्रूफ जैकेट पहन लिया था अब तेरी जिन्दगी आपून के हाथ में है तू हार गई तेरी घर्दन तो अपून के पकड़ में उसी वक्त आ गए थी जब निर्मल तेरे ड्राइवर सत्पाल को लेकर शहर जा रहा था कौन है राजा तेरा हम शकल आप उनकी शकल एक जैसी है लेकिन आप उनके हालात एकदम अचलक तेरे पास राजपाथ आप उनके पास फुटपाथ चाहते क्या हो आप उन तेरी तमाम दौलत का मालिक बनना चाहता है जिसका तू मालिक है तुम समझते हो पुलीस और कानून इस मुल्क से खतम हो चुक जो आप उनके 50 परसन का पाटनर है क्या आप उनका बस चले तो दुनिया के सारे अमीरों के हाथ में कटोरा देखकर नंगा करके भीक वंगवाऊं इस पाईसा बिडू देख राजा इस वक्त मुझे जाने दे यह आदमी जो मेरी कार में है मैं इसका इलाज करवाने जा रहा हूं क्यूंके यह उन लोगों को जानता है जिन्होंने मेरी मा का सुआ गुजाड़ा है मुझे अपने बाप के कातिलों से बदला लेना है क्यास्ती बोल बच्चन ने इसका मतलब तू निर्मल है हाँ मैं निर्मल हूँ निर्मल कुमार चिनॉय तुम्हारा सौतेला बेटा सत्पाल मर चुका था मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था तभी मेरे दिमाग में मेरा वो हमशकल राजा आया जिसे ये कमीना निर्मल बना कर हमारी हवेली में घुसाना चाता था पर्स में राजा की मेवूबा निशा की तस्वीर थी मैंने राजा के बारे में तमाम जानकारी हासल की और उसकी आदतों को अपनी सूरत में ढाल कर तुम लोगों के सामने आया आज मेरा मकसद पूरा हो गया है मैंने अपने पिता जी के कातिलों का इकबाल जुर्म इस टे वारुस्तम निकला अब मैं तुम सब को कानून के निशा यह सब तेरे मज़े से हुआ है मेरा राजा तेरे मज़े से मरा है दो हट्यारा है खोड़ी है मैंने निर्मल थापा निशा को छोड़ दे निर्मल पिस्तॉल फैंक दे और टेप मुझे दे दे तुने गाड़े में बाम रखवाय था ना तेरी वज़े से राजा मरा है तुम आरत नहीं आरत जातिक कलर दे टुम टुम आरत अवा नहीं आरत नहीं एज़े लिगर वभायग तुम आरत वज़े ज़िए एढ थए एए दे एए एएए ए एए एएए एएर गुम आरत पार एएए एएए वोर साही ?」lim मौ गज्याओ constructive कि कर दे घुड जो जुड एगा जुड एगा यह तुमने क्या किया मैं जा रही हूँ अब अपने राजा के पास मिस्टर थापा तुम्हारी सरकत के लिए मैं तुम्हें कड़ी से कड़ी सजा दिलवाऊंगा ये लिजाय जी साथ इसमें इनका एक बाले जुर्म टेप है थैंक यू निर्मन ने मुझे पहले ही सब कुछ बता दिया था और निलामी में बोली लगाने वाले हमारे ही आदमी थे इस नामुराद को भी ले जाएए जेल में ज़डू पोता लगाने काम आएगा निर्मल बेटे फाइजा बाद के बुजर्ग बिल्कुल सही गहते थे जैसी करने ही वैसी बढ़ने बुरे का आँठ बुराई होता है हाँ चले मेरे सब नहीं इनके साथ चले तू निकला चुपारोस्टम तू निकला चुपारोस्टम तू निकला चुपारोस्टम तू निकला चुपारोस्टम झाल झाल